सोलन में आमादमी पाठी के प्रदेश अध्यक्ष सुर्जीत सिंग ठाकुर ने काया कि भाजपा सरकार इंदिनों हिमाचल प्रदेश की जनता को कर्ज के बोज में डुबो कर रैली आयोजित कर रही है यदि भाजपा सरकार ने कोई विकास किया है तो उसे जनता के सामने रखें लेकिन आमादमी पाठी का लक्ष हिमाचल की जनता की सेवा कर्ज को खत्म करना और करप्शन दूर करना है